भारत की पार्मपरिक जमीन में कई ऐसे राज दफन हैं जो कई बर्सों या कहें सद्यों बाद आज भी उसी तरह ताजा और अनसुलजे हैं जितने पहले कभी हुआ करते थे ये रहसे कुछ ऐसे हैं जिने जितना सुलजाने की कोशिस होती है ये उतना ही पुलजते जाते हैं ऐसा ही एक राज राजस्थान के जैसल मेर जिले के कुलधरा गाउं में भी दफन है ये गाउं पिछले 170 साल से बीरान पड़ा है एक ऐसा गाउं जो रात ही रात में बीरान हो गया और सदियों से लोग आज तक नहीं समझ पाए कि आखित इस गाउं के बीरान होने का राज क्या था कुलधरा गाउं के बीरान होने को लेकर एक अजीबो गरीब रहस्य है दरासल कुलधरा की कहानी सुरू हुई थी आज से करीब 200 साल पहले जब कुलधरा खंड़र नहीं था बलकि आसपास के चुरासी गाउं पालिवाल ब्राहमनाँ से आवाद हुआ करते थे लेकिन फिर जैसे कुलधरा को किसी की बुरी नजर लग गई वो सक्स था रियासत का दिवान सालम सिंग आयास दिवान सालम सिंग जिसकी गंदी नजर गाउं की एक खुबसूरत लड़की पर पड़ गई थी दिवान उस लड़की के पीछे इस कदर पागल था कि बस किसी तरा से उसे पा लेना चाहता था उसने इसके लिए ब्राह्मनों पर दवाब बनाना शुरू कर दिया हद तो तब हो गई कि जब सत्ता के मद में चूर उस दिवान ने लड़की के घर संदेश भिजवाया कि यदि अगले पूर्ण मासी तक उसे लड़की नहीं मिली तो ये ग गाउवालों की लड़ाई अब एक हुवारी लड़की के सम्मान की भी थी और गाउव के आतम सम्मान की भी गाउव की चौपाल पर पालिवाल ब्रहमनों की बैठक हुई और पांच अजार से ज़्यादा परिवारों ने अपने सम्मान के लिए रियासत छोड़ने का हैसला ले लिया कहा जाता है कि निर्णे लेने के लिए सभी चुरासी गाउं वाले एक मंदिर पर इकठा हो गए और पंचायतों ने फैसला किया कि कुछ भी हो जाए अपनी लड़की उस दिवान को नहीं देंगे अगली शाम कूल धरा कुछ यू बीरान हुआ कि आज परिंदे भी उल गाउं की सरहदों में दाखिल नहीं होते कहते हैं गाउं छोड़ते वक्त उन ब्रहमनों ने इस जगा को शराप दिया था आपको बता दें कि बदलते वक्त के साथ 82 गाउं तो दोबारा बन गे लेकिन दो गाउं कुल धरा और खाभा तमाम कोशिशों के बाद भी आज तक आवाद नहीं हुए हैं ये गाउं अब भारतिय पुरातत्त विवाग के शरंक्षन में हैं जिसे दिन की रोशनी में सेला रहने वालों के मुताविक यहां रहने वाले पालिवाल ब्रहमणों की आहट आज भी सुनाई देती हैं उन्हें वहां अरपल ऐसा अनुवव होता है कि कोई आसपास चल रहा है बाजार के चहल पहल की आवाजे आती हैं महिलाओं के बात करने और उनकी चूडियों और सानी घूमने आते रहते हैं लेकिन रात में इस फाटक को पार करने की कोई हिम्मत नहीं करता है कुल धरा गाओं में एक मंदिर है जो आज भी श्राप से मुकत है एक बावडी भी है जो उस दोर में पीने के पानी का जरिया था एक खामोस गलियारे में उतरती कुछ सीडिय भी हैं कहते हैं साम ढलने के बाद अक्सर यहां कुछ आवाजे सुनाई देती हैं लोग मानते हैं कि वह आवाज अठारवी सदी का वो दर्ध है जिन से पालिवाल ब्रहमन गुजरे थे गाओं के कुछ तूटे-पूटे मकान है जहां रहस्य में परच्छाई अक्सर नजर पराक्तों का एक रहस्य में संसार, लोग कहते हैं कि रात के बग्द यहां जो भी आया वहाध्से का शिकार हो गया, यह सच है कि कुलढ़रा से अजारों परिवारों का पलायन हुआ और इस समय कुलढ़रा पूरी दरा बीरान है, लेकिन ये भी सच है कि कुलढ़रा में अंदर दवा रखा था यही वज़ा है कि जो कोई भी यहां आता है जगा जगा खुदाई करने लग जाता है इस उमीद से कि शायत बैसोना उसके हाथ लग जाए यह गाउं आज भी जगा जगा से खुदा हुआ मिलता है तो यह थी कुल्धरा गाउं की पूरी हकिकत दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइप करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में